दोस्तों, एक समय था जब हार्ट अटैक को सिर्फ वृद्धों की बीमारी माना जाता था, किंतु अब व्यक्ति किशोरावस्था में पैर रखते ही इसके शिकार होने लगते हैं और यही कारण है कि आजकल दिल के मरीजों की संख्या दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही है। जब हमारे शरीर में खून हमारे दिल तक नहीं पहुंच पाता, तब हार्ट अटैक होने की संभावना बढ़ जाती है और अगर समय रहते इस रुकावट को दूर ना किया जाए तो ये एक गंभीर रोग बन सकता है जो जानलेवा हो सकता है। सबसे पहले तो हम जानेंगे हार्ट अटैक आने के कारणों के बारे में। कोलेस्ट्रॉल बढ़ने की वजह से मोटापा आता है और अधिक मोटापे के कारण हार्ट अटैक होने की संभावना बहुत अधिक बढ़ जाती है। शुगर के कारण भी हार्ट अटैक हो सकता है। हाई ब्लड प्रेशर के मरीज को हार्ट अटैक आने के बहुत चांस होते हैं। इसलिए जीवन में कुछ ऐसे नियम अपनाएं जिससे हार्ट अटैक की बीमारी शरीर से दूर रहे। तो चलिए जानते हैं हार्ट अटैक से बचने के रामबाण घरेलू नुस्खे। पहला, लहसुन। रेगुलर सुबह खाली पेट लहसुन की एक या दो कली पानी से निगल जाए। इसमें मौजूद एंटीऑक्सीडेंट्स कोलेस्ट्रॉल को कम करते हैं। नींबू पानी। नींबू में पर्याप्त मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट्स पाए जाते हैं। ये बॉडी से खराब कोलेस्ट्रॉल को बाहर निकालने में हेल्प करते हैं। उड़द की दाल। रात को चार या पाँच चम्मच दाल पानी में भिगोकर रख दे। सुबह इसे पीसकर दूध में मिलाकर पी जाए। दूध और आंवला। एक गिलास दूध में पीसा हुआ आंवला पाउडर पिए, इससे कोलेस्ट्रॉल कम होता है, साथ ही हार्ट डिजीज का खतरा भी घट जाता है। गाजर और शहद। हफ्ते में दो या तीन बार गाजर के जूस में शहद मिलाकर पिए, इससे कोलेस्ट्रॉल कम होता है। दही। रेगुलर अपनी डाइट में दही शामिल करें, ये बॉडी में कोलेस्ट्रॉल कम करता है, इससे हार्ट डिजीज की आशंका कम होती है। घी और गुड़। खाने के बाद घी और गुड़ खाए, इनमें मौजूद तत्व कोलेस्ट्रॉल कम करने में मदद करते हैं, इससे ब्लड सर्कुलेशन बेहतर होता है। लौकी। लौकी को उबाल ले, अब इसमें जीरा, हल्दी और हरा धनिया मिक्स करके खाए। ऐसा हफ्ते में तीन या चार बार करें, इससे बॉडी का कोलेस्ट्रॉल कम होगा। टमाटर। इसमें मौजूद lycopene, beta carotene, folate, potassium और विटामिन सी कोलेस्ट्रॉल को कम करते हैं। बादाम और काली मिर्च। तीन बादाम और चार काली मिर्च का पाउडर बना ले, इसमें चुटकी भर तुलसी का पाउडर मिलाकर रेगुलर पानी के साथ पिए।